इन्होंने आए bulldozer लगा दिया, सारी फोर्स आई, हमें कब्जे में ले लिया, सारे मकान तोड़ दिए हमारे।
मदद की ज़रूरत जब थी जब हमारे मकान टूटे जा रहे थे, जब विधायक को आना था, कोई एमएलए आना था तो एमएलए को नहीं, एमएलए मना कर दिया साहब के मैं नहीं आ पाऊंगा वहाँ पर।
हमें तो धक्के मार के बाहर निकाल दिए।
ये हमारे यहाँ के विधायक है हमारे, हम उन पे नाच करते थे, हम उनके लिए जीते थे।
DDA के बुलडोजर द्वारा अवैध अतिक्रमण के ध्वस्तीकरण की प्रक्रिया लगातार जारी है। इससे पहले मेहरौली इलाके में भी DDA के बुलडोजर ने तमाम घरों को तोड़ा था और तमाम आशियानों को तोड़ा था। लोग बेघर होकर सड़क पर आ गए थे। आज मैं मौजूद हूं zakir nagar इलाके में, जहां एक बार फिर से DDA ने अतिक्रमण के खिलाफ लगातार कार्रवाई शुरू कर दी है। ये बुलडोज़र अब कहां जाकर रुकेगा ये तो DDA ही जाने, लेकिन आज ये बुलडोज़र आ पहुंचा है zakir nagar में, जहां बस्ती के साथ साथ जो अवैध बस्ती यहां पर बसाई गई है उसका ध्वस्तीकरण किया जा रहा है। आपको बता दें कि ये इलाका जिस जगह मैं इस वक्त खड़ी हूँ ये zakir nagar इलाका है, जहाँ पर तमाम झुग्गियों को तोड़ने के लिए DDA का नोटिस आता है। उस झुग्गी में तमाम पक्के मकान भी थे। इस लाइन में दिखाना चाहूँगी कि एक तरफ कच्ची झुग्गियाँ बनी हुई थी तो वहीं दूसरी तरफ पक्के मकान भी बने हुए थे। ये पक्के मकानों के साथ साथ ये कच्ची झुग्गियाँ भी DDA के बुलडोज़र ने ध्वस्त कर दी हैं। ये पूरे पक्के मकान जो बने हुए थे, लोगों ने अपनी जमा पूंजी इकट्ठा करके ये आशियाने बनाए थे, आज उन्हें तोड़ दिया गया है। आप देख पा रहे हैं कि लोग अपने टूटे हुए आशियाने का जो सामान है वो बीनते हुए, बटोरते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन DDA के बुलडोज़र से आज तमाम घर, जो तमाम परिवार हैं वो आज बेघर हो गए हैं। कहाँ उनकी रातें कटेंगी, कैसे वो रहेंगे, इस बात का फैसला DDA ने अभी तक नहीं किया है। कहाँ वो लोग जाएंगे, कहाँ रहेंगे, आगे अपनी ज़िंदगी कैसे व्यतीत करेंगे। उनके छत, जो उनके घर की छत थी, आज उनसे छीन ली गई है, तो वो अपनी छत को दोबारा कैसे बना पाएंगे, ये तमाम सवाल हैं। इससे पहले मेहरौली इलाके में भी DDA के बुलडोज़र ने कार्रवाई की थी, तमाम फ्लैट्स को तोड़ा था बुलडोज़र द्वारा, मजदूरों द्वारा फ्लैट्स की दीवारों को तोड़ा गया था। लेकिन फ़िलहाल वहां पर कोर्ट ने स्टे लगा दिया है और कार्रवाई को रोक दिया है। मेहरौली की कार्रवाई रुकने के बाद आज DDA का बुलडोज़र zakir nagar आ पहुंचा है। जी हाँ, DDA का बुलडोज़र zakir nagar पहुंचा है और zakir nagar में देखिए ये मलबा जो आपको दिखाई दे रहा है ये लोगों के आशियानों का ही है, जहां वे लोग रहते थे, अपने परिवार का पालन पोषण करते थे और अपने परिवार को बसाए हुए थे। ये दिखाऊंगी कि DDA द्वारा जेसीबी भेजी गई हैं। ये जेसीबी सुबह आठ बजे से ही कार्यवाही में लगी हुई हैं और मलबा देखिए किस तरह से बिखरा हुआ है, क्योंकि पक्के मकानों को भी DDA के बुलडोज़र द्वारा तोड़ा गया है। हालांकि यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाने की भी बात कही गई है DDA द्वारा, इसलिए इन झुग्गियों को तोड़ा गया है। कहा गया है कि अवैध अतिक्रमण पर जो भी कार्रवाई हो रही है वो किसी न किसी कारणवश ही हो रही है। हालांकि कुछ लोग ये कहते हुए भी नज़र आ रहे हैं कि mcd में जब से भाजपा हारी है तब से आम आदमी पार्टी के खिलाफ एक षड्यंत्र रचने के लिए ये कार्यवाही की जा रही है। अब ये आरोप कितने सही हैं और कितने गलत, ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन वर्तमान स्थिति यही है कि दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में जहां झुग्गियां बसी हुई थी, जहां कच्चे मकान थे, जहां लोग रहा करते थे, वहां आज DDA के बुलडोज़र ने अपनी कार्यवाही शुरू कर दी है और अतिक्रमण के खिलाफ ये कार्यवाही लगातार जारी है। मेहरौली के बाद अब zakir nagar इलाका DDA के बुलडोज़र की नज़र में है। अब इसके बाद कौन सा इलाका DDA की नज़र में आने वाला है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इससे पहले जो लोग यहाँ रहा करते थे उनसे ही जान लेते हैं कि आखिर क्यों उनका आशियाना टूटा, नोटिस कब दिया गया, क्योंकि DDA पर लगातार ये आरोप लगाते हुए लोग नज़र आते हैं। जब मेहरौली में DDA की कार्रवाई चल रही थी तो DDA ने बहुत ही कम समय का नोटिस वहां के निवासियों को घर खाली करने के लिए दिया था। तो आज यहां पर जान लेते हैं कि यहां के लोगों को आखिर नोटिस कब मिला था, कब DDA की कार्रवाई शुरू हुई और आगे उनके क्या कदम होने जा रहे हैं, किस तरह से वो अपनी आगे की ज़िंदगी बिताने जा रहे हैं, क्योंकि उनकी जमा पूंजी से किया हुआ बनाया हुआ यह आशियाना आज उन्हीं की आंखों के सामने टूट चुका है। चलिए चलते हैं और जानते हैं इन्हीं लोगों से, इन्हीं की ज़ुबानी की क्या कुछ हुआ, यहाँ पर कार्रवाई हुई है। लोग रोते बिलखते हुए भी नज़र आ रहे हैं, तो उनसे बातचीत करने का प्रयास करते हैं। DDA का बुलडोज़र लगातार अवैध कार्रवाई पर बना हुआ है। कहा जा रहा है कि आपके जो घर थे ये अवैध बने हुए थे और DDA की ज़मीन पर बने हुए।
ये वकील साहब DDA की ज़मीन पे कहाँ बने हुए थे? हमें तो मोर ज़मीन ली थी हमने, तो बीस साल से हरे हरे हम यहाँ, और हमें तो वकील साहब ने केस डाल रखा था, वकील साहब ने केस डाल रखा था। वकील साहब ने हमसे ये कहा कि हमने स्टे ले ली तीन दिन के लिए, आज धोखे में रखा वकील साहब ने भी हमें। अब इन्होंने आए बुलडोज़र लगा दिया, सारी फोर्स आई, हमें कब्जे में ले लिया, सारे मकान तोड़ दिए हमारे।
क्या नोटिस दिया गया था DDA के द्वारा?
नोटिस नहीं दिया हमें, कोई नोटिस नहीं दिया हमें, कोई नोटिस नहीं दिया।
नोटिस नहीं दिया।
रात
कैसे पता चला तीन दिन का स्टे मांगने के लिए? तीन दिन का स्टे कैसे मांगा आपको? कैसे पता कि तीन दिन बाद आपका घर टूटेगा?
वकील साहब ने बताया कि स्टे आ गया है तीन दिन के लिए, तीन दिन के रुक जाएगा तीन दिन के लिए। सुबह देखते हैं कि बैरिकेड पड़े हैं यहाँ और यहाँ पूरी फोर्स खड़ी है यहाँ पे।
तो सुबह काम शुरू हो गया था, लगातार आपके घर टूटे, कच्चा मकान था पक्का?
पहले इन्होंने ये तोड़ी, पक्के मकान थे हमारे, पक्के दो दो मंजिल मकान बने हुए थे हमारे।
कुछ लोग ये आरोप भी लगा रहे हैं कि पक्के मकानों को तोड़ने के लिए कोई नोटिस नहीं दिया गया था, नोटिस केवल कच्ची झुग्गियों को तोड़ने के।
हाँ जी, ये बताया कि झुग्गी टूटेगी इधर की, टूटी हुई पहले भी थी, झुग्गी टूटी हुई थी ये, और ये बताया कि झुग्गी टूटेगी बस इसके भाई बाद में तोड़ दे ये वाला।
कितना नुकसान हो गया घर टूटने?
सारे मकान टूट गए, दो दो मंजिल मकान बने हुए थे, दो दो मंजिल मकान बने हुए थे। बच्चे हैं देखे, बच्चे मासूम कहाँ जाएंगे देखने जरा। दो दो मंजिल मकान बने हुए थे यहाँ पे, सारी सब टूट तोड़ देंगे उन्होंने थोड़े से, बहुत नुकसान हो गया।
कितना नुकसान हो, कहाँ जाएंगे?
कहाँ जाएंगे हम बताओ, कहाँ जाएंगे हम? ना कोई घर है, ना कोई ठिकाना है बैठने का हमारे पास।
जो तमाम घर तोड़ दिए गए हैं, आज वही लोग हमारे साथ मौजूद हैं। घर टूट चुका है, DDA का बुलडोजर लगातार कार्रवाई कर रहा है। अब कैसे अपने परिवार को आगे कहाँ लेके जाए?
अब बताइए कहाँ लेके जाएं? ये मलबा भी उठा रहे हैं यहाँ से, जो लोहा हमारा पड़ा है वो भी उठा रहे हैं, साथ साथ उठा रहे हैं। अब ये बताइए हम रहने की जगह सरकार दे हमें कहीं जाके, सरकार इसका देखे, सरकार के बच्चे कहाँ जाएंगे, बेचारे पड़े हैं। सरकार से मांग कर रहे हैं हम, सरकार में जगह दे बैठ रहने के लिए। अब क्या, कहाँ जाके रहेंगे हम? बच्चे हमारे मासूम, सर्दी है, मौसम ख़राब है, बस बच्चे कहाँ जाएंगे इस टाइम?
ऐसे में DDA ने नोटिस दिया था आपको घर तोड़ने?
DDA ने कोई नोटिस नहीं दिया हमें। रात हमें पता लगा था कि ये टूटने वाला है, सामान निकाल लो बाहर। ये बताया था कि ये, ये झुग्गी टूटनी, इस साइड की जो पैर टूटी थी यही टूटेगी, यहाँ कोई मालूम नहीं था हमें इस बात का। अब ये साथ साथ आए, बोले सामान निकालो साथ साथ। अब ये बच्चे हमारे सामान जो जो थोड़ा बहुत निकाला निकाला वो आखिर इसमें दब गया जी, सब दब गया सामान, बहुत नुकसान हो गया, कई लाख का नुकसान हो गया इसमें।
बाकी सब दब गया। कितना नुकसान हो गया?
सामान जो खाने का, पीने का, आटा, अनाज सब खत्म हो गया इसके अंदर जी, चूल्हा गैस सब खत्म हो गया इसमें।
कितने साल की मेहनत, कितने साल की मेहनत करके?
बीस साल से रह रहे हैं हम यहाँ पे जी जी,
20 साल से रह रहे। तो घर की पावर ऑफ अटॉर्नी आपके पास होगी, तो क्यों फिर DDA ये दावा करता नजर आ रहा है कि आपने जो घर बनाया वो DDA की जमीन पर बनाया है?
सब कुछ है। नहीं, डीडी ज़मीन कहाँ पे देख लीजिए आप, हमने तो ज़मीन खरीदी थी है। जो लोग यहाँ के, जो लोग यहाँ पहले थे, उन्होंने ज़मीन पट्टे काटी हैं, किसी को किसान ने खरीदी थी, किसी को पचास गज, किसी को तीस गज, किसी को चालीस गज, ऐसे हमने ज़मीन खरीदी थी मॉल को। अब हमें पता होता डी डी ज़मीन तोड़ने के बाद हम बनाते ही नहीं यहाँ पे।
कितने साल हो गए घर को बने हुए?
बीस साल से बना रखा हमने ये।
बच्चे कितने हैं घर में?
बच्चे हमारे हैं बारह एक घर में है, नौ यहाँ हैं, किसी के सात है, किसी के आठ है, किसी के दस हैं।
तो अब बच्चों को कहाँ लेकर जाएंगे, रात कैसे बीतेगी?
बताइए कहाँ लेके जाए, सरकार बताए हम इस बात को, कहाँ लेके जाएं हम?
हाँ,
कोई हमारा ठिकाना नहीं है, जो थोड़ा बहुत ठिकाना है वो टेंट का हिसाब नहीं है यहाँ पे, अगर टेंट लगवाते हैं यहाँ पे, कोई रहने का जो समस्या होती है हमारी।
मदद नहीं चाहिए हमें, किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। क- मदद की ज़रूरत जब थी जब हमारे मकान टूटे जा रहे थे, जब विधायक को आना था, कोई एमएलए आना था तो एमएलए को नहीं, एमएलए मना कर दिया साहब के मैं नहीं आ पाऊंगा वहाँ पर। तो इस टाइम अब हम किसी की मदद नहीं चाहिए, जिस हाल में है हम इसी तरह रहेंगे, हमें किसी की मदद नहीं चाहिए।
इससे पहले महरौली के इलाकों की झुग्गियाँ टूटी हैं, ये भी पता होगा आपको, वहाँ पर भी, अ, रोक लगा दी गई है, इसके बाद यहाँ पर कार्रवाई हो रही है।
हमारे बच्चे हमारे स्कूल गए हुए थे और वो सारा सामान ऐसे खाना बनाने जा रहे थे, देखा तो बाहर फौज लगी हुई, क्या करें, क्या संभाले, क्या उठाए, कुछ भी उठाने नहीं पाए। बाकी का पूरा बच्चे का कपड़ा सब कुछ घर में ही दबा पड़ा है। फिलहाल रोड पर जो कुछ सामान बड़ा निकला है वो रोड पर गली में रखा हुआ है। हमें अब हम ऐसे ही रहेंगे, हम कहाँ जाएं?
कैसे रात बीतेगी?
हमारे पास तो इतना पैसा भी नहीं है जो हम बाहर फ्लैट ले लें। जो, जो कुछ था हमने इसमें लगा रखा है।
हाँ, कितने रुपए में घर बन गया था? कितनी?
घर में तो बहुत पैसा लगा है, एक मजदूर लेता है आठ सौ रुपये, एक, एक मिस्त्री, और वो लेता है मजदूर छः सौ रुपये। तो बताए हम क्या करें, हम कहाँ से लेंगे, घर कहाँ घर बनाएंगे?
देखिए लोग रोते बिलखते भी नजर आ रहे हैं। देखिए किस तरह से आंखों में आंसू हैं, आंखों में आंसू के साथ ये लोग अपने परिवार, अपने घर के लिए रोते बिलखते नजर आ रहे हैं।
सुबह से रोते रोते भी टाइम आ गया, अब आंसू नहीं रहे आंखों में, बिल्कुल सूख गया है आंसू, सूख गया आंसू हमारा, हमें आंसू नहीं आ रहे।
रात जब नोटिस आया उस वक्त से कैसी स्थिति रही?
हम एमएलए के पास गए, हम अपने विधायक के पास गए कि बार बार के भाई कुछ करो, किसी वकील के पास गए, मंत्री के पास, कोई कुछ ही नहीं, कुछ नहीं किया। हम गरीबों को जड़वा के बस यहाँ रखवा दिया।
तो आप कितने परिवार यहाँ पर आ करते थे?
हमारे परिवार है, हमारे सात बच्चे हैं और हम दो वो हैं।
जितने परिवार थे सारे के प...
ये छोटी बच्ची हमारी और ये बेटा है।
सारे परिवार जो है एक साथ रहा करते थे। क्यों ये DDA दावा कर रहा है कि आपने उनकी जमीन पर घर बनाया?
ये सारा zakir nagar बटलाओ सब ये डीडीओ का तो है, ये सब सरकारी है। ये ऐसा हुआ जैसे आपने किसी को दे दे भाई लो पैसे हमें दे दो, इस तरीके से लिया हुआ है। हमें क्या पता है कि डीडीओ का है या सरकारी है। हम गरीबों से तो इस तरीके से लिया है कि इतने में मिल रहा है भाई, हम सस्ते के चक्कर में मर गए। जो कुछ था हमने यूपी से आके यहाँ पर लगा दिया, बना लिया। अब बताइए हम कहाँ जाएं? हाँ।
सामने की पिछली बार जब आए थे ये तो मैं हमें ये भरोसा हो गया था टूटने के नहीं। अब पिछली बार जब यहाँ पे आए थे तो झुग्गी तोड़ दी सामने वाली, ये भी अच्छी खासी बनी हुई थी ठीक ठाक, ये छोड़ गए थे। हमसे बताया गया ये नहीं टूटने की, अब ये जो है किनारा रोड के जाएगा, सिर्फ यहाँ तक नहीं जाने का।
कहा जा रहा है कि इस जमीन पर बायोडायवर्सिटी पार्क बनाया जाएगा, लोगों के लिए पार्क बनेगा।
ये डेविड सिटी पार्क सिर्फ यहाँ तक बताया था पहले हमसे, जो यहाँ जो झुग्गी बनी हुई थी यहाँ पे इन्होंने यहाँ तक बताया था पहले हमें। यहाँ कोई ऐसा मामला नहीं बताया था किसी ने हमसे। यहाँ जब पहले आए थे इन्होंने यहाँ कोई मामला नहीं है, ये कोई ठीक जगह है।
आप क्या मांग कर रहे हो?
अब, अब पता नहीं क्या मांग कर रहे हैं, अब तोड़ के अब क्या मांग करेंगे, अब हम क्या मांग सरकार करेंगे, हमारा बार बार घर तोड़ देते हैं ये, अब क्या मांग करेंगे हम।
अब आप क्या मांग करोगे सरकार से? हाँ
मैम हमने तो स्टे भी ले रखी थी।
जी,
मैम हमने स्टे ले रखी थी दो हज़ार नहीं मैम दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस में हमने स्टे लिया था।
तो तब लिया होगा जब नोटिस आया।
दो हज़ार उन्नीस के स्टे के बाद हमारा स्टे परमानेंट था। ये नहीं कि हमने छः महीने का स्टे ले लिया, हमने दो महीने का स्टे ले लिया, ऐसा भी कुछ नहीं था। लेकिन ऐसे टाइम पर वकील ने भी धोखा दे दिया, सबकी मिली भगत चल रही है। अब क्या करें, हम तो हो गए बर्बाद।
आपने अपना स्टे नहीं दिखाया?
स्टे दिखाया, कोई स्टे को मान ही नहीं रहा, कानून को कोई मान ही नहीं रहा, कानूनों को समझ नहीं रही डीडिया, तो क्या करें बताओ। हमें तो धक्के मार के बाहर निकाल दिए। पुलिस फोर्स कोई प-, ऐसी थी पाँच हज़ार पुलिस फोर्स, क्या कर लेते हम उनके सामने, बताइए आप।
आप क्या
हम तो ये मांग कर रहे हैं, हमारे यहाँ तो घर बनवा के दे दें जैसे थे हमारे घर, और क्या मांग करेंगे हम? हम तो यही मांग करेंगे, कहाँ जाके रहे हम बताइए।
मैम हम
जब से घर टूटा है रो रो कर बुरा हाल लग रहा है आपका, क्या कुछ हो गया?
जी मैम ये कुछ हो गया, हम लोग का नोटिस दिया नहीं गया था, हम लोग का पक्का मकान झुग्गी का बोला था। ये तो हम जाने, अगर हम अमानत भाई के लिए आधी रात में खड़े हैं तो हमारे लिए अमानत भाई क्यों नहीं खड़े हैं? हमारे लिए, हम गरीबों के लिए क्यों नहीं खड़े हैं? ये हमारे यहाँ के विधायक है हमारे, हम उन पर नाच करते थे, हम उनके लिए जीते थे। मुझे पता मेरी मुसीबत में
इन्होंने आए bulldozer लगा दिया, सारी फोर्स आई, हम कब्जे में ले लिया, सारे मकान तोड़ दिए हमारे।
मदद की ज़रूरत जब थी जब हमारे मकान टूटे जा रहे थे, जब विधायक को आना था, कोई एमएलए आना था तो एमएलए को नहीं, एमएलए मना कर दिया साहब के मैं नहीं आ पाऊंगा वहाँ पर।
हमें तो धक्के मार के बाहर निकाल दिए।
ये हमारे यहाँ के विधायक है हमारे, हम उन पर नाच करते थे, हम उनके लिए जीते थे। मरते ये मकान टूट चुका मेरा, तीन मरता चौथा मरते हो गया। मैम हमें इंसाफ चाहिए, हमारा मकान चाहिए हमें। हम कहाँ जाएंगे, हमें भूखे प्यासे हम कहाँ जाएंगे? अब वही हालात है, अपनी बच्ची को लेके भी आत्महत्या करना पड़ेगा।
DDA तो कह रहा है कि हमने नोटिस दिया है।
नहीं, यहाँ की नोटिस नहीं था, झुग्गी का नोटिस था मैम। कह दिया था यहाँ झुग्गी हटेगी तुम्हारे कोई नहीं। अगर मुझे होता मैम, मेरा मीटर भी खोल के चले गए मैम। अगर होता, मैं तीस साल पुरानी हूँ मैम, तीस साल में हमने जमीन लिया था मैम। मेरे पास कागज पत्थर पक्का सब रखा मैम। कोई हमने कोई कब्जा नहीं करा था। जिसने कब्जा करा इस लाइन में उसको तो कुछ नहीं है, उसके कह रही टूटेगी झुग्गी टूटेगी, मगर मेरा मकान क्यों तोड़ा गया है? मेरा घर आसाना क्यों टूटा गया? मैं अब कहाँ रहूँगी मैम? हमें इंसाफ चाहिए।
DDA कह रही है कि उनकी जमीन पर आपने अपना घर बनाया है।
नहीं, DDA की जमीन नहीं, तीस साल से DDA कहाँ थी? DDA कहाँ थी? ये दो दो तीन तीन मंजिल मकान ये तीन मरते टूट चुका। DDA जब कहाँ जाग रही थी? जब सबका मीटर लगा बतक तब DDA कहाँ थी? अब ये रोड निकल गया तो इसकी कीमत हो गया। अब हम लोग गरीबों को हटाया जा रहा है। हम लोग को क्यों हटाया यार हम गरीबों की? मगर हम अपने हमारे भाई से यही लड़ूंगे, हमारा भाई हम तुम्हारे लिए आधी रात में थे, तुम हमारे लिए क्यों नहीं खड़े हो? हमारा भाई क्यों नहीं कहा मैं रान बाबा, मुझे क्यों नहीं कहा? मैं ये कहा मुझे इंसाफ चाहिए ना, मेरे लिए कोई इलाज नहीं है। अगर हमें इंसाफ नहीं मिले तो मेरी बच्चियां हम दोनों आत्महत्या करने के लिए तैयार। उसके जिम्मेदार जो होगा DDA वाले जिम्मेदार होगा, और मेरे पास कोई चारा मैम नहीं है।
क्या मांग कर रहे हो?
मेरी मांग ये चाह रही है मैम, हमें अपना मकान चाहिए, हमें अपना जगह चाहिए, हमें हमें DDA पर ये DDA तीन मरते हम लोग के परेशान कर चुकी तीनों सब गरीब यहाँ दो दो नहीं, पहले मैम पहले भी मकान ये झुग्गी टूटी थी मैम, ये वाली मैम टूटी थी मैम।
लेकिन कह रहे हैं कि झुग्गी तो पहले भी टूटी थी आपकी।
ये ये दो दो मंजिल का मकान बना मैम। DDA जब कहा था, जब हम लोग का तीन तीन मंजिल बना था, मीटर लगा हुआ था, तीस साल से हम रह रहे हैं, जब DDA कहाँ थी? ये जमीन का रोड निकल गया, DDA कह रहे इसकी जमीन का कीमत हो गया, तुम लोग को हटाएंगे। क्यों हटाए? DDA के भी हाथ है इसमें, बड़े बड़े जो लोग ने हैं उसके भी हाथ है तोड़वाने के लिए।
तो अब आगे कैसे रहेंगी? अपने बच्ची को लेके कहाँ जाएंगी? रात भर रात कैसे बिताएंगी?
मैम अब मेरी रात नहीं बिताए, अगर मैम हमें इंसाफ नहीं मिला, मेरा आत्महत्या के इसमें जिम्मेदार पूरी पुलिस होंगी, पूरी फौज होगा। हम अपनी बच्ची के लेकर आत्महत्या करने जा रहे हैं मैम, और मेरे पास कुछ नहीं है चारा मैम। मैं शुगर वाली बीमार हूँ मैम, मेरा पूरा शरीर मेरे मैम, मैं बेकार मैम, मैं शुगर वाली मेरी मेरा हार्ट अटैक।
अभी देखा मैंने आप जेसीबी के आने की कोशिश कर रही थी?
जी मैम, हाँ मैं आने की कोशिश करी थी मैम, अगर हमें नहीं मिला मैम तो हम आप आत्महत्या करने के लिए तैयार हैं मैम।
कौन जिम्मेदार होगा?
हाँ, जिम्मेदार इसमें हमारे पुलिस वाले होंगे, इसमें एमएलए भी होंगे इसमें, और इसमें क्या नाम है जितनी जो पुलिस वाले एमएलए के एमएलए नहीं, एमएलए भाई की है, एमएलए भाई के में ये गुस्सा आ रहा है, उसके लिए मैं आधी रात में खड़ी थी।
एमएलए का क्या रोल हुआ? ये तो DDA की कार्रवाई हो रही है।
वोट उनको हम देते हैं, जितवाते हम उनको, तो हमारा दुख पहले तो कहते हैं कि हम महल नहीं तोड़ने देंगे, झुग्गी तोड़ने नहीं देंगे, आप क्यों नहीं खड़े हुए हमारे लिए, क्यों नहीं खड़े हुए, इस बात का हमें दुख है।
अच्छा, सरकार ये दावा कर रही थी जब भाजपा mcd में आने वाली थी, जब mcd चुनाव थे, भाजपा ने वादा किया था जहाँ झुग्गी वही मकान।
वही मकान मैम, अब वो कहाँ गया वादा मैम? हमने झुग्गी नहीं था मैम, यहाँ दो दो मंजिल मकान था मैम, तीस साल पुरानी मैम, पैंतीस साल पुराना कागज है मैम, बीटल लगी थी पूरे मैम। ये हमारे संग क्यों हुआ इंसाफ हुआ मैम? हम ये चाह रहे हैं कि DDA वाले उस टाइम कहाँ सो रहे थे, कहाँ सो रहे थे जब हम तीस साल पुराना रह रहे, कहाँ सो रहे थे? और मेरे मरने के बाद मेरी दो बच्ची आत्महत्या करेगी, मैं करूँगी, इसमें डीडीओ जिम्मेदार है, पूरा थाना है, और उसमें एमएलए भी है।
तो देख रहे हैं यहाँ पर जो लोग जिनके आशियाने टूटे हैं, जिनके आशियाने टूटे हैं, वो लगातार DDA और सरकार पर तंज और निशाना साधते हुए साफ नजर आ रहे हैं, आरोप लगाते हुए साफ नजर आ रहे हैं।
सर, इसमें मोदी भी सरकार भी है।
पूरा देखिए चारों तरफ की इस वक्त की तस्वीरें आपको दिखाऊंगी कि सीआरपीएफ के जवानों की मौजूदगी में, दिल्ली पुलिस की मौजूदगी में आज यहाँ zakir nagar के आशियानों पर DDA का bulldozer चला है।
भाई मैं तो आत्महत्या करेंगे, मैं आत्महत्या करेंगे।
तस्वीरों में आप जो जगह देख रहे हैं ये zakir nagar की है। एक बार फिर से आपको बता रही हूँ, zakir nagar की ये ज़मीन जहां पर DDA के bulldozer ने अतिक्रमण को ध्वस्तीकरण कर दिया है। अतिक्रमण पर ध्वस्तीकरण की कार्रवाई DDA की लगातार जारी है और कहा जा रहा है कि इस जगह पर, इस जगह पर जो आप देख रहे हैं जहां पर DDA का bulldozer चला है, यहां पर बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाने की बात DDA द्वारा की जा रही है। अब लोगों के घर टूट चुके हैं, लोग बेघर होकर सड़क पर आ गए हैं। अब ये अपनी रात कैसे बिताएंगे? परिवार में नौ से बारह बच्चे हैं, वो अपने बच्चों को लेकर कहाँ जाएंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। DDA की कार्रवाई लगातार जारी है। अब जो लोग बेघर हो रहे हैं उनके लिए DDA किस तरह सहायता करेगा और क्या उनके लिए कदम उठाएगा, ये बहुत बड़ी बात है कि चूँकि बायोडाइवर्सिटी पार्क इस जगह पर बनाना है तो इस जगह को खाली कराना भी ज़रूरी है। अब लोगों के घरों को तोड़कर इस जगह को खाली तो किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, लोग जो हैं वो लगातार सरकार पर आलो आरोप लगाते हुए भी नजर आ रहे हैं। बने रहे The News15 के साथ। मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन गोविंद के साथ एक बार फिर से लौटूंगी। बने रहें The News15 के साथ। इस वक्त की तस्वीरों में आप जो जगह देख रहे हैं, एक बार फिर से बता दूं कि ये zakir nagar की तस्वीर है, जहां DDA के बुलडोज़र ने अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई की है। इससे पहले भी ये कार्रवाई जो है मेहरौली इलाके में की गई थी, लेकिन कहा जा रहा है कि जो इलाके पे आज अतिक्रमण के खिलाफ कार्रवाई की गई है, ये इलाका zakir nagar का है और बताया जा रहा है कि ये DDA की ज़मीन है। DDA ये दावा कर रहा है कि ये DDA की ज़मीन है जहां पर लोगों ने अवैध कब्जा किया हुआ बनाए हुए थे। हालांकि यहाँ के लोगों का कहना है कि ये जो मकान है इनकी पावर ऑफ अटॉर्नी उनके पास है, लेकिन इसके बावजूद भी DDA अपनी ज़मीन करा रहा है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि यहाँ पर DDA द्वारा नोटिस नहीं दिया गया था। बिना नोटिस के लोगों के घरों को खाली कराकर सुबह-सुबह कार्रवाई शुरू कर दी जाती है। अभी कार्रवाई क्यों की जा रही है, आपको बता दें कि यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी पार्क डेवलपमेंट करना है, इस वजह से यहाँ पर ये जो ज़मीन है ये खाली करानी ज़रूरी थी। कहा जा रहा है कि DDA इस पार्क को बनाने के लिए ज़मीन को खाली करवाया है। अब बुलडोज़र DDA का अगली कार्रवाई कहां करने पहुंचने जा रहा है, ये देखने वाली बात होगी। देखते रहे The News15। मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन गोविंद के साथ zakir nagar.